प्रदेश का बोज आपके कंदों पे पढ़ता है आप सुबह उठती हैं महिंगाई की चूट आपको लगती है आपके पच्चों को रोजगार नहीं मिलता दर्द आपको होता है काना पकाती है तो हजार रुपे का सिलिंडर लगता है बस में जाती है आपको टिकेट खरीदने का पैसा देना पढ़ता है जैसे ही हमारी सरकार यहां आएगी पहले दिन से तलेंगाना की बाहिलाओं के बैंक अकाउंट में हर महीने 2500 रुपे पहुंचे रुपे आगे साथी पहुंचे रुपे का सिलिंडर मिलेगा और तेलंगाना की हर महिला तेलंगाना के कोने कोने में मुफ्त में बस में जाएगी आप देख लेना आप देख लेना तेलंगाना में लहर आ रही है कॉंग्रेस पार्टी की लहर है आप याद रखना आप याद रखना मैंने क्या बोला और जैसे हमारी सरकार आईगी आप देखना आप पूछना अपने आपसे जो राहूल गांदी ने कहा था क्या सच कहा था या जूप बोला और अगर पहले सचाई समझना चाहती है तो करनाटक चले जाईए और करनाटक में किसी भी महिला से पूछ लीजिए क्या वो बस में फ्री में जाती है हाँ या ना उनसे पूछ लेजेगे इंको बैंक अकांट में पैसा हर महीने आता है हाँ या ना उनसे पूछे क्या वो हजार रुके का सिलेंडर करीते है हाँ या ना बाईयों और बेहनों सबसे जरूरी बात अब मैं आपसे कहना चाहते हुए हिंदुस्तान में अलग-अलग समाज के लोग हैं अबीसी है दलित है अदिवाश्य है माइनोरिटी के लोग है जनरल कास के लोग है में आपसे लोग है जनरल कास के लोग है हम चाहते हैं कि सब लोगों की भागीदारियों हिंदुस्तान को चलाने में आज तेलंगाना में किसी को नहीं मालूँ कि तेलंगाना का धन कहां जा रहा है किसके हाथ में अगर मैं आपसे पूछू कि तेलंगाना में पिछनों की क्या बादी है आप मुझे नहीं बता सकते चलो मैं आपसे पूछता हूं मुझे बता दो तेलंगाना में पिछले वर्ग की कितनी अबादी है देखो हजारों लोग खड़े है मगर इस सवाल का जवाब कोई नहीं दे सकता सही बात है मैंने पार्लोमेंट हाउस में भाशन दिया और मैंने सवाल पूछा कि आप मुझे बता दीजिए हिंदुस्तान में OBC की कितनी अबादी है मैं समझना चाहता हूं मैं जानना चाहता हूं